दो सदिशों का सदिश गुननफल दो सदिश रासियां है या दो सदिशों का सदिश गुननफल एक सदिश रासि होती है नमबर एक अर्थात ए गुणा बी या ए प्रोस बी क्वल टू ए बी साइन थीटा इंटू एन जहाँ पर क्या होता है एक आंग सदिश होता है इसके गुणों देख लिजिए सदिश गुणन के गुणों ठीक है यह करम बिन्वे नियम का पालन नहीं करता है अर्थात ए क्रोस बी इस नॉट इकल टू बी क्रोस बी और यह आप कह सकते ए क्रोस बी इकल टू क्या हो जाएगा आपका माइनस माइनस बी क्रोस ए भी लिशित रहा है इससी परकार से यहाँ साचरी नियम का पालन भी नहीं करता है अर्थात ए क्रोस बी क्रोस बी सी इस नॉट इकल टू ए क्रोस बी क्रोस सी इसके बाद यहाँ वितरन नियम का पालन करता है अर्थात ए क्रोस बी क्रोस सी इकल टू क्या हो जाएगा इसमें आपका क्रोस नॉट के क्या होना चीए प्लस होना चीए तो यह जाएगा आपका ए क्रोस बी प्लस ए क्रोस सी इसके बाद है दो अशून्य समांतर सदिशो का गुनन फल शून्य होता है तो ठीटा इकल टू जिरो लेने पर ए क्रोस बी इकल टू ए डॉट ए क्रोस बी डॉट नहीं आएगा क्या आएगा आपका यहाँ पर प्लस चीए शूरी ए क्रोस बी साइन जिरो क्योंकि थीटा इकल टू क्या हो गया आपका यहाँ पर जिरो तो साइन जिरो क्या होता है जिरो के बराबर होता है तो यह आगया आपका ए क्रोस बी साइन जिरो इकल टू जिरो ठीकर और भी गुण है किसी सदिस का किसी सदिस से सदिस गुणनफर शूम्य होता है अर्थात ए क्रोस ए इकल टू जिरो तो यहां से क्या जागा एक आई क्रोस आई इकल टू जे क्रोस जे क्रोस के इकल टू जिरो या आई क्रोस जे इकल टू के ब्राबर होगा जे क्रोस के इकल टू आई के ब्राबर होगा के क्रोस आई कल टू जे के ब्राबर होगा यह आप कह सकते हैं J cross I equal to minus K, K cross J equal to minus I, और I cross K equal to minus J, ठीक है, यह कुछ आपके गुण मैंने आपको बताए, जो आपको याद है,